Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपने Smoothning या Rebonding करवाई हुई है तो आपको अपने बालों में ऑयलिंग किस तरह से करनी चाहिए, किस तरह से After Smoothning या Rebonding भी आप अपने बालों की अच्छी केयर कर सकते हैं। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब, क्योंकि वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने पानी को एक पतीले में गर्म होने के लिए रख दिया है। थोड़ा सा ही हमें पानी गर्म करना है और अब हमने इसमें एक कटोरी में ऑयल डालकर ऑयल को गर्म करना है। मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है, सरसों के तेल का यूज़ किया है। सरसों का तेल बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारे बालों के लिए। अगर आपने Smoothning करवाई हुई है तब भी आप इस ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरह से आपको ऑयल को गर्म करना है। डायरेक्ट आपको ऑयल को गर्म बिल्कुल भी नहीं करना है। इसी तरह से पानी को गर्म करके उसमें ऑयल ऑयल रखना है कटोरी में डालकर। तो देखिए पानी में बॉयल आ रहा है। बहुत ज़्यादा ऑयल को भी हमने गर्म नहीं करना है। गैस मैंने बंद कर दिया है। कुछ देर के लिए इसी तरह से इसे छोड़ दें और उसके बाद ऑयल को निकाल लीजिए। ऑयल काफ़ी हद तक गर्म हो चुका है। तो गाइस, सबसे पहले आपको अपने बालों में सारे टेंगल्स को रिमूव करना है। वैसे तो जो Smoothning वाले बाल होते हैं उनमें टेंगल्स ज़्यादा नहीं पड़ते हैं, बट फिर भी जितने भी टेंगल्स हैं वो सारे आपको रिमूव कर लेने हैं, अच्छी तरह से कॉम्बिंग कर लेनी है। अगर आप ये सोचते हैं ना कि Smoothning के बाद हमें ऑयलिंग नहीं करनी चाहिए, तो गाइज़ आप बिल्कुल गलत सोचते हैं। Smoothning के बाद भी हमें ऑयलिंग करनी चाहिए। बस ऑयलिंग के कुछ स्टेप्स होते हैं। ऑयलिंग हमें किस तरह से करनी चाहिए, किस तरह से ऑयल हमें अपने बालों में लगाना चाहिए, ये सब तरीके अगर आप अच्छी तरह से करेंगे तो आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो देखिए, अब मैंने एक कॉटन ले लिया और कॉटन को ना ऑयल में अच्छी तरह से डिप करके मुझे ऑयल लगाना है। अगर आप ये सब चीज़ें फॉलो करेंगे ना तो आपके बाल काफ़ी टाइम तक इसी तरह से बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे, सिल्की रहेंगे, सॉफ्ट रहेंगे। जब हम Smoothning करवा लेते हैं तो हम ऑयल लगाना बिल्कुल छोड़ देते हैं, जिस वजह उस टाइम तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा सिल्की सॉफ्ट होते हैं, बट After eight या नाइन मंथ्स हमारे बाल ख़राब होने लग जाते हैं, हमारे बाल बहुत ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम हमारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उसकी वजह यही होती है कि इतना टाइम पूरा एक डेढ़ साल हम अपने बालों में बिल्कुल भी ऑयलिंग नहीं करते हैं। तो आपको इस तरह से ऑयलिंग करनी है, सेक्शन बाय सेक्शन कॉटन की हेल्प से ऑयल लगाते जाना है। मैंने यहाँ पर वीडियो को फास्ट किया हुआ है, बट मैं बिल्कुल आराम से बिल्कुल स्लो स्लो मैंने अपने पूरी स्कैल्प पर ऑयल लगाया है।
कॉटन की हेल्प से ही आपको अच्छी तरह से ऑयल लगाना है। पूरी स्कैल्प पर बालों की जड़ों तक अच्छी तरह से ऑयल चला जाता है। बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से आपको बालों पर मसाज नहीं करनी है, चंपी नहीं करनी है। मसाज का भी तरीका मैं आपको आगे बताऊंगी कि आपको किस तरह से बालों पर मसाज करनी है। बालों को आपको बिल्कुल भी रगड़ना नहीं है। तो देखिए सारी स्कैल्प पर कॉटन की हेल्प से अच्छी तरह से ऑयल लगा दिए। एक एक बाल में ऑयल लग चुका है और जितनी बालों में नीड है हमने सिर्फ उतना ही ऑयल लगाया है। तो बाकी के बालों पर, बाकी के स्कैल्प पर भी आपको इसी तरह से ऑयल लगाना है। बहुत ज़्यादा हमें ऑयलिंग भी नहीं करनी है और ऑयलिंग करने से पहले ना आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। गंदे बालों में आपने ऑयलिंग नहीं करनी है। आप चाहे तो ना अगले दिन हेयर वॉश कर लीजिए या फिर आप चार से पाँच घंटे ऑयलिंग ऐसे करके उसके बाद भी हेयर वॉश कर सकते हैं। अच्छे प्रोफेशनल प्रोडक्ट यूज़ कीजिए। अगर आपने Smoothning करवाई हुई है आप मैट्रिक्स के प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। ऑयल यहाँ पर मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट ऑयल है। तो देखिए अच्छी तरह से स्कैल्प पर मैंने ऑयल लगा लिया है और लेंथ पर आपको किस तरह से ऑयल लगाना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से आपको लेंथ पर अच्छी तरह से ऑयल लगाना है। बालों को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, मरोड़ना नहीं है, सिर्फ इसी तरह से आपको बालों पर ऑयलिंग करनी है। Smoothning वाले बालों पे हमें ज़्यादा मसाज नहीं करनी चाहिए। आप देख सकते हैं कि किस तरह से स्कैल्प पर, लेंथ पर मैं अच्छी तरह से ऑयल लगा रही हूँ। हफ्ते में आपको बस एक बार ही ऑयलिंग करनी है या फिर आप टेन डेज़ में भी एक बार इस तरह से ऑयलिंग कर सकते हैं। गाइस आपको इसी तरह से ऑयलिंग करनी है लेंथ पर, स्कैल्प पर। मसाज आपको बालों पर बहुत ही हल्के हाथों से करनी है। फिंगर्स की हेल्प से बिल्कुल धीरे धीरे आप अपने बालों पर मसाज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से मसाज कर रही हूँ। इसी तरह से आपको मसाज करनी है, ज़ोर ज़ोर से मसाज नहीं करनी है, बालों पर चंपी नहीं करनी है, बालों को मरोड़ना नहीं है। अगर ये आप सारे स्टेप्स फॉलो करेंगे तो आपके बाल काफ़ी लंबे टाइम तक बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे, सिल्की रहेंगे। क्योंकि हम Smoothning करवाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा पैसे हम अपने बालों पर खर्च करते हैं, तो उसका फ़ायदा तभी है अगर हम अपने बालों की अच्छी केयर करें। तो देखिए गाइस इसी तरह से आपको मसाज करनी है। इससे आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपको बहुत कम होगी क्योंकि जब हम Smoothning करवाते हैं तो हमारी हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी बढ़ जाती है। बस आप इसी तरह से अपने बालों पर ऑयलिंग कीजिए, अच्छे वाले प्रोडक्ट यूज़ कीजिए। हफ्ते में एक बार आप ऑयलिंग कर सकते हैं।
कुछ लोगों का ये सोचना है कि Smoothning करवाने के बाद हमें ऑयलिंग नहीं करनी चाहिए, तो आप ऐसा मत सोचिए, हमें ऑयलिंग फिर भी करनी चाहिए। आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मस्टर्ड ऑयल बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारे बालों के लिए। इसका हमारे बालों पर कोई भी नुकसान नहीं है। आप चाहे तो कोकोनट you coconut oil का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने सारे बालों पर अच्छी तरह से मसाज भी कर ली है। ऑयल सारे बालों पर अच्छी तरह से लग चुका है। अब मुझे अच्छी तरह से कॉम्बिंग करके ब्रेड बना लेनी है। आप चाहे तो ओवरनाइट इसे रख लीजिए या फिर आप तीन से चार घंटे इसी तरह से ऑयलिंग करके रखें और इसके बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं। अपने अच्छे वाले प्रोफेशनल प्रोडक्ट का यूज़ कीजिए, आपके बाल लंबे टाइम तक बिल्कुल सॉफ्ट सिल्की स्मूथ रहेंगे। तो देखिए कॉम्बिंग मैंने अच्छी तरह से कर ली है, जितने भी टैंगल्स हैं वो सारे मैंने रिमूव कर लिए हैं। ज़रूरी नहीं है कि ऑयलिंग करने के बाद आपको ब्रेड ही बनानी है, आप चाहे तो पॉनीटेल भी कर सकते हैं। आपने बालों पर ऑयलिंग की हुई है इसीलिए आपको कोई भी टाइट रबड़ बैंड नहीं वेयर करना है। उससे क्या होगा ना कि हमारे बाल वहाँ वो वाली जहाँ पर हम रबड़ बैंड लगाएंगे उस साइड से हमारे बाल मुड़ जाएंगे, फोल्ड हो जाएंगे, बालों में ना बालों में एक रबड़ बैंड की शेप बन जाएगी। इसीलिए हमें रबड़ बैंड का यूज़ नहीं करना है। लूज़ ब्रेड आप बनाकर रख सकते हैं, आपको टाइट ब्रेड नहीं बनानी है, बिल्कुल लूज़ ब्रेड बनाकर रखिए। रबड़ बैंड का यूज़ बिल्कुल भी मत कीजिए क्योंकि हमने बालों पर ऑयलिंग की हुई है। तो देखिए मैंने बिल्कुल लूज़ ब्रेड बना ली है, आप चाहे तो इससे भी ज़्यादा लूज़ ब्रेड बना सकते हैं। और सिंपल सा आप रबड़ बैंड डाल लीजिए। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और गाइज़ आपने अभी तक वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा, I hope आपने अभी तक लाइक ज़रूर किया होगा। तो आप देख सकते हैं कि सारे बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग मैंने कर ली है, ब्रेड मैंने बना ली है। ओके गाइज़, अब मैं मिलूँगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.